हेलो एवरीवन, जय हिंद। मैं हूं दीपेश और यहां पर करंट अफेयर क्विज में फिर से लेकर के आ चुका हूं आप सभी के लिए। यहां पर दोस्तों आज मैं यहां पर जितने भी करंट अफेयर क्विज लेकर के आया हूं, यहां पर सारे पूरे मंथ का यहां पर करंट अफेयर मैं आज डिस्कस करने वाला हूं। यानी अप्रैल महीने का यहां पर जो है लगभग 300 क्वेश्चन जो है यहाँ पर 300 से ज़्यादा क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर डिस्कस करूँगा यहाँ पर, और सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्म में होंगे जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लगभग 10 सेकंड का टाइम आपको हर एक क्वेश्चन के अंदर मिलेगा। तो यहाँ पर चलिए फटाफट से आज के सेशन को हम लोग शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं कि अगर यहाँ पर आप जो है अगर इंडियन आर्मी यहाँ पर या फिर navy, airforce, bank, SSC, railway, UPSC, PSC या फिर किसी भी डिफेंस जॉब की तैयारी करना चाहते हैं, आप Unacademy के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी कर सकते हैं घर बैठे इंडिया के टॉप एजुकेटर के साथ में। जब भी आप Unacademy प्लस Subscription लेते हैं या फिर कोई भी कोर्स के लिए एनरोल करते हैं, आप DRS10 code का जरूर से यूज़ करें। जब भी आप DRS10 code का इस्तेमाल करेंगे आपको यहाँ पर 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा इस कोड को यूज़ करने पर। तो चलिए फटाफट से आज के सेशन को हम लोग शुरू करते हैं।
Which small finance bank awarded with great place to work certification. तो यहाँ पे अभी आपको बताना है कौन सा स्मॉल फाइनेंस बैंक को यहाँ पर अभी सम्मानित किया गया है great place to work certification से। चलिए तो क्वेश्चन यहाँ पर इसका सही आंसर जो है हमारा ऑप्शन जो सी होगा, E S A F small finance bank, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, Who has taken over as the Chief of Staff Headquarter Western Command in April 2021? तो अभी आपको बताना है कि किसने जो है Chief of Staff Headquarter Western Command के तौर पर अभी जो है यहाँ पर आ, कह सकते हैं इन्होंने लिया है चार्ज। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन ए यहाँ पर हो जाएगा, मनजिंदर सिंह यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, Who is the author of the book My Experience with Silence? My Experience with Silence के यहाँ पर लेखक कौन है आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी होगा, समीर सोनी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है अगला, the government has launched which of the following survey in April 21। तो यहाँ पर ये यहाँ पर जो कह सकते हैं यहाँ पर चार अलग अलग ऑप्शन है, इसमें तीन यहाँ पर सर्वे जो है अभी जो यहाँ पर किसने जो है कह सकते हैं ये जो यहाँ पर तीन ऑप्शन है इसमें से एबीसी में से कौन सा यहाँ पर जो है लॉन्च किया गया सरकार के द्वारा सर्वे आपको बताना है फटाफट से।
चलिए, तो इन तीनों में से एबीसी में से कौन किया गया या फिर या फिर ये तीनों की गए किए गए हैं, आपको बताना है। चार ऑप्शन है, सही आंसर की मैं बात कर लेता हूँ। ऑप्शन डी यहाँ पर ऑल एबव सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, how many medals have been won by the Indian in the 2021 AI in world shooting para sport tournament. तो यहाँ पर world shooting para sport tournament में अभी कितने मेडल यहाँ पर जीते गए हैं भारत के द्वारा? चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन जो हमारा बी है सेवन, यहाँ पर सात टोटल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, earth like cloud have been discovered on which other planet. तो अर्थ के जैसा यहाँ पर जो बादल है वो किस प्लेनेट के ऊपर यहाँ पर जो है खोजा गया अभी? चलिए सही आंसर यहाँ पर जो है ऑप्शन सी होगा, मार्स सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, how much of how much the Rajasthan universal health scheme will cover the medical insurance for every family. तो कितना यहाँ पर जो है कह सकते हैं जो राजस्थान यूनिवर्सल हेल्थ स्कीम है वो कवर करेगा हर एक परिवार को यहाँ पर जो मेडिकल इंश्योरेंस है उसमें है। चलिए सही आंसर है, मैं बात करता हूँ इसका, तो यहाँ पर ऑप्शन जो डी है फाइव लाख वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Indian army will participate in multinational military exercise namely Shantir और ओरोसेना 2021 इन विच कंट्री। तो यहाँ पर आपको बताना है कि अभी जो इंडियन आर्मी है वो किस देश के साथ यहाँ पर जो है अभी मल्टीनेशनल मिलिट्री एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करेगी। चलिए सही आंसर ऑप्शन जो है हमारा सी बांग्लादेश सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, the second meeting of the sphere of G seven and guest country has was held on thirty March twenty twenty one, who was India G seven Sherpa. तो अभी यहाँ पर दूसरा मीटिंग हुआ जो जी सेवन के शेरपा और गेस्ट कंट्री है उनका, तो भारत के यहाँ पर जी सेवन के शेरपा कौन थे आपको बताना है।
चलिए सही आंसर यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन है बेसिकली इसका ऑप्शन बी सुरेश प्रभु सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, IIT Delhi has reduced its carbon footprint by how much percent. तो आईआईटी दिल्ली ने अपना uh, कह सकते हैं कार्बन फुटप्रिंट कितने परसेंट से घटा लिया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर 50% सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, Krsnaa Diagnosis Private Limited has begun a preparation for the an initial public offering that will see its raise as as much as how many rupees. तो कृष्णा डायग्नोसिस प्राइवेट लिमिटेड जो यहाँ पर अभी तैयारी कर रही है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग यानी आईपीओ लाने का, जिससे उन्हें कितने करोड़ रुपए हासिल हो सके। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन जो बी होगा ट्वेल्व हंड्रेड यहाँ पर करोड़ सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which state health minister Shri S Phangnon Phom has introduce the I learning app. तो यहाँ पर किस राज्य के यहाँ पर जो स्वास्थ्य मंत्री है उन्होंने आई लर्निंग ऐप को यहाँ पर शुरू किया है अभी। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर नागालैंड जो है वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, who is step down as a CEO of Vyom after more than five year on the job. तो आपको बताना है कि uh, अभी जो है सीईओ यहाँ पर वयोम के सीईओ के तौर पर अभी जो है किसने यहाँ पर जो है पाँच साल वर्क करने के बाद अभी जो है वो हट रहे हैं। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी होगा जॉन क्राइफिक यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, who has been appointed as the chairman of the Airport Authority of India. तो यहाँ पर आपको बताना है कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन के तौर पर कौन नियुक्त हुए हैं। चलिए तो बिल्कुल फटाफट से अपना आंसर देते जाइए जो भी सही आंसर लग रहा है। चलिए सही आंसर ऑप्शन डी जो है संजीव कुमार सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता है, क्वेश्चन है अगला, which international airport has become world's first smart reading airport. तो यहाँ पर uh, कौन सा यहाँ पर जो अंतर्राष्ट्रीय यहाँ पर एयरपोर्ट है वो अभी दुनिया का पहला reading smart smart reading airport बन गया है।
चलिए सही आंसर ऑप्शन जो हमारा सी होगा दुबई, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूँ तो अगला क्वेश्चन है, Jio has partnered with which of the following to announce the beginning of a year long collaboration on Jio game e sport platform. तो अभी यहाँ पर, अ, जियो ने, अ, किसके साथ यहाँ पर पार्टिसिप, अ, कह सकते हैं पार्टनरशिप किया है, जो कि यहाँ पर जियो गेम्स, अ, ई स्पोर्ट प्लेटफॉर्म है, बेसिकली उसके शुरुआत के लिए यहाँ पर किया गया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी होगा क्वालकॉम, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which date is being observed as the World Theatre Day every year globally. तो वर्ल्ड थिएटर डे जो है किस दिन मनाया जाता है पूरे विश्व में आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए जो है 27 मार्च सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, the team of which college in India has won the CoreNet Global Academic Challenge 6.0 in 2021। तो अभी, अ, ग्लो-, अ, कोरनेट ग्लोबल एकेडमिक चैलेंज 6.0 जो है अभी किसने जीता है, भारत के किस संस्था ने, कॉलेज ने? चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन जो ए होगा आईआईटी खड़गपुर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, in Jammu and Kashmir GST revenue collection in financial year 2021 has registered a positive growth of how many percent. तो यहाँ पर जीएसटी, अ, जो, अ, रेवेन्यू है जम्मू कश्मीर में 2020-21 का वो कितने परसेंट से यहाँ पर जो है बढ़ा है। चलिए सही आंसर ऑप्शन जो यहाँ पर सी होगा 2.94% सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, what is the theme of Earth Hour 2021। तो अर्थ आवर 2021 का थीम आपको बताना है, चार ऑप्शन है। चलिए सही आंसर ऑप्शन जो डी है यहाँ पर climate change to the to save earth यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, the governor, uh, governor of which state has been conferred the Kalinga Ratna award for the year 2021। तो कलिंगा रत्न अवार्ड जो है अभी किस यहाँ पर, अ, कह सकते हैं राज्यपाल को, अ, दिया गया, आपको बताना है।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन जो डी है आंध्र प्रदेश सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, world's first mobile water from air kiosk और water knowledge centre has been unveiled in which city. तो यहाँ पे आपको बताना है कि दुनिया का, अ, जो यहाँ पर कह सकते हैं पहला mobile water from air kiosk और वाटर नॉलेज सेंटर जो है उसका, उसको अनावरण कहाँ पर किया गया है, किस शहर में। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर विशाखापट्टनम सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, the 2023 men's boxing world championship will be held in which country. तो यहाँ पर 2023 का जो मेन बॉक्सिंग वर्ल्ड चैंपियनशिप होगा वो कहाँ पर होगा आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन जो बी है यहाँ पर उज्बेकिस्तान यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, India's, India and which country has conducted first ever joint naval patrolling और पैसेज एक्सरसाइज। तो यहाँ पर अभी joint national, joint naval patrolling और पैसेज एक्सरसाइज जो है पहली बार किस देश के साथ भारत ने किया। चलिए सही आंसर जो है इसका हमारा ऑप्शन बी मेडागास्कर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which state chief minister has launched Mera mask, uh, Meri Suraksha campaign. तो किस यहाँ पर राज्य के मुख्यमंत्री ने जो है अभी मेरा मास्क मेरी सुरक्षा कैंपेन को शुरू किया, आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन डी जो है मध्य प्रदेश सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, the sports minister Kiren Rijiju has included which game in Khelo India Youth Game 2021। तो खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 में हम अभी जो है, जो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर है किरेन रिजिजू, इन्होंने किस गेम को शामिल किया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए योगासन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, who has been sworn in as the new chairman of Food Corporation of India. तो नए यहाँ पर फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के चेयरमैन के तौर पर किसने शपथ लिया है।
चलिए सही आंसर यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन है बी आतिश चंद्रा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है अगला, in April 21 who has assumed additional charge of the post of chairman and managing director of ONGC. तो ओएनजीसी के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर के तौर पर किसने अभी जो है अतिरिक्त भार यहाँ पर संभाला है? चलिए सही आंसर जो है इसका यहाँ पर हमारा ऑप्शन डी जो है सुभाष, सुभाष कुमार सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है अगला, who has been appointed as a CEO of Unique Identification Authority of India. तो यहाँ पर जो यूनिक, यहाँ पर U A, U I D I जो यहाँ पर कह सकते हैं उसके सीईओ के तौर पर किसे नियुक्त किया गया आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर सौरभ गर्ग सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, in April 21 who step down as the MD of Bombay Dyeing and Manufacturing Company. तो अभी यहाँ पर बॉम्बे डाइंग और मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के जो एमडी है आ, वो यहाँ पर अभी हटे हैं, तो कौन है वो उनका नाम बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन जो सी होगा जहांगीर वाडिया यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर क्वेश्चन है अगला, Earth Hour is an annual event that is marked on which date. तो अर्थ आवर यहाँ पर जो है जो कि हर साल होता है, यहाँ पर किस दिन जो है इस बार हुआ है आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर लास्ट सैटरडे ऑफ मार्च यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, how many Ayush health and wellness centre have been inaugurated by Jammu Kashmir LG Manoj Sinha. तो एलजी मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर के, इनको यार कितना हेल्थ यहाँ पर कह सकते हैं आयुष हेल्थ और वेलनेस सेंटर जो है बेसिकली यहाँ पर इसका जो उद्घाटन किया गया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर डी जो है 73 वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है अगला, Lakshmi Priya Mohapatra who has been passed away recently was a maestro of which dance form. तो लक्ष्मी महापात्रा जिनका अभी निधन हो गया वो किस uh, कह सकते हैं डांस की गुरु थी या फिर यहाँ पर मास्टर थी। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है।
चलिए सही आंसर इसका जो ऑप्शन है हमारा डी ओडिशा, ओडिशी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, RBI has imposed a restriction on PMC bank to carry out banking operation till which date? तो यहाँ पर आरबीआई ने अभी जो है एक, अ, कह सकते हैं यहाँ पर प्रतिबंध लगाया पीएमसी बैंक पर ताकि वो कोई भी ऑपरेशन ना कर सके। कब तक लगाया गया आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर जो है जून 30 सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, Who has won the Rathbone Folio Prize 2021? तो किसे जो है यहाँ पर रैथबोन फोलियो प्राइज, अ, जो है, अ, बेसिकली जीता है अभी आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर जो है कैरमेन मैरिया, अ, जो है यहाँ पर, अ, बेसिकली इन्होंने यहाँ पर जीत लिया है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन है अगला, Denis Sassou Nguesso has been re-elect appointed as the president of each country. तो ये यहाँ पर, अ, जो है अभी डेनिस सैसो जो है वो किस देश के प्रधानमंत्री पुनः जो यहाँ पर चुने गए, अ, प्रेसिडेंट यहाँ पर जो है बेसिकली राष्ट्रपति जो है चुने गए हैं। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर जो है रिपब्लिक ऑफ, अ, जो है कॉन्गो वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है हमारा India's merchandise export in March 2021 increased how much percent as compared to twenty-nine, uh, twenty-one point four nine billion dollar in March 2020, uh, यहाँ पर। तो बेसिकली आपको बताना है कि अभी जो भारत का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट है वो यहाँ पर कितना परसेंट से बढ़ गया है, जो कि पिछले साल यहाँ पर मार्च के महीने में 21.49 बिलियन था, वो अभी कितना बढ़ गया आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन जो, अ, बेसिकली इस क्वेश्चन का यहाँ पर होगा, अ, वो यहाँ पर जो बेसिकली आपको बताना है क्या इसका आंसर होगा, तो ऑप्शन डी इसका five fifty, fifty eight point two three यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, अ, which bank has, uh, been chosen as the best M S M E bank for the, uh, for India, uh, by Asia Money. तो यहाँ पर बेसिकली जो, uh, यहाँ पर अभी आपको बताना है कि एशिया मनी के द्वारा यहाँ पर जो है, uh, किस बैंक को जो है एसएमई के लिए बेस्ट यहाँ पर चुना गया भारत के अंदर। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है।
चलिए तो बिल्कुल जल्दी से फटाफट से अपना आंसर देते जाइए, जो भी आपको सही आंसर लग रहा है। आ, बिल्कुल अपना आंसर आप दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन के अंदर। तो यहाँ पर मैं बात करता हूँ सही आंसर की और देखता हूँ किस बच्चे ने सबसे पहले सही आंसर दिया है। तो इसका आंसर जो है हमारा ऑप्शन यहाँ पर जो डी होगा, H D F C bank सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, Shaheen one A is a nuclear capable surface to surface ballistic missile by which country. तो शाहीन वन ए जो nuclear capable surface to surface ballistic missile है वो किस देश के द्वारा यहाँ पर जो भी इसका प्रशिक्षण किया गया है। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन जो बेसिकली होगा ए पाकिस्तान सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, वानकर Wankaner Digvijay Singh Zala passed away in April 21, he was related to which of the following field. जन जनकानेर विजय दिग्विजय सिन्हा जो है उनका यहाँ पे निधन हो गया, किस कह सकते हैं क्षेत्र से थे आपको बताना है। चलिए सही आंसर यहाँ पर जो है हमारा ऑप्शन ए जो है पॉलिटिक्स, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, the world development report 21 has been released by the which organisation. तो यहाँ पर वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट 21 जो है किस संगठन के द्वारा रिलीज किया गया है, जारी किया गया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए होगा वर्ल्ड बैंक यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, who has been named the EY entrepreneur of the year 2020। तो ईवाई एंटरप्रेन्योर के तौर पर यहाँ पर जो है किसे नामित किया गया है। चलिए सही आंसर की मैं बात करूँ तो ऑप्शन बी जो है यहाँ पर हर्ष मैरीवाला यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, Easter which marks the resurrection of Jesus Christ after he was crucified on Good Friday was observed which day in 2021। तो यहाँ पर अभी बेसिकली बोला जाता है कि ईस्टर जो है 2021 में अभी किस दिन मनाया गया। ऑप्शन चार है सही आंसर आपको बताना है।
चलिए सही आंसर ऑप्शन जो यहाँ पर डी जो है यहाँ पर फोर्थ अप्रैल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात है, क्वेश्चन है अगला, Bangladesh is celebrated its 50 year of independence on which date. तो यहाँ पर बांग्लादेश ने अपना पचासवां यहाँ पर कह सकते हैं जो आ, आ, साल है यहाँ पर आज़ादी का, वो किस दिन मनाया? चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर जो डी होगा 26 मार्च, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has approved the national policy for rare disease 2021। तो यहाँ पर आपको बताना है कि किसने जो अभी national policy for rare disease 2021 की मंजूरी दी है। चलिए सही आंसर ऑप्शन सी होगा यहाँ पर हर्षवर्धन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which state has organised a banana festival. तो बनाना फेस्टिवल किस यहाँ पर राज्य में यहाँ पर हुआ ऑर्गेनाइज, आपको बताना है। चलिए ऑप्शन यहाँ पर डी जो है उत्तर प्रदेश सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which country is the host nation for the 2022 ICC women's world cup. तो यहाँ पर जो आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप होने वाला है उसका यहाँ पर कौन सा देश इसकी अध्यक्षता करेगा, होस्ट करेगा? चलिए सही आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर न्यूजीलैंड सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात है, क्वेश्चन है अगला, the Indo Korean bilateral friendship park has been inaugurated in which city. तो यहाँ पर Indo Korean bilateral friendship park जो है इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया, आपको बताना है किस शहर में है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर दिल्ली सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, who has step down from the post of Reserve Bank of India deputy India's deputy governor in April 21। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो रिजर्व यहाँ पर जो है कह सकते हैं जो यहाँ पर किसने जो है अभी भारत के जहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है उसके डिप्टी गवर्नर पद को छोड़ा है।
या फिर बेसिकली यहाँ पर जो है कौन यहाँ पर जो है कह सकते हैं यहाँ पर अभी हटे हैं यहाँ पर। ऑप्शन सी है बीपी कनुंगो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, who address the fortieth anniversary of Age Care India and Elders Day celebration at the India International Centre in Delhi in April 21। तो यहाँ पर अभी आपको बताना है कि किसने जो चालीसवां एनिवर्सरी जो है एज केयर इंडिया और एल्डर डे जो है उसको मनाया है अभी इंडियन इंटरनेशनल सेंटर पर। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन जो बी होगा, हर्षवर्धन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which state government has mandated a negative RTPCR report for entry into the state. तो किस राज्य के यहाँ पर मुख्यमंत्री ने जो है यहाँ पर या फिर सरकार ने जो है अभी आरटीपीसीआर के नेगेटिव रिपोर्ट के बिना यहाँ पर जो मनाही कर दी है यहाँ पर राज्य के अंदर प्रवेश करने की। चलिए सही आंसर जो है इसका यहाँ पर बेसिकली ऑप्शन डी जो है गुजरात सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता है, क्वेश्चन है अगला, Which day marked the 114th birth anniversary of the freedom fighter and Dalit icon Jagjivan Ram? तो यहाँ पे आपको बताना है कि अभी जो जगजीवन राम है उनका यहाँ पर जो है किस दिन वन हंड्रेड फोर्टी फोर्टीन्थ यहाँ पर जो बर्थ एनिवर्सरी जयंती है वो यहाँ पर हुआ। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर जो है हमारा डी होगा, फिफ्थ अप्रैल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात है, क्वेश्चन है अगला, India has signed five MOU with which country? तो भारत ने यहाँ पे पांच एमओयू साइन किया है किस देश के साथ में है? चलिए सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए जो है बांग्लादेश सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, the residential hockey centre of excellence will be set up in which city? तो यहाँ पे आपको बताना है रेसिडेंशियल हॉकी सेंटर जो है वो किस यहाँ पर जो है शहर में सेटअप किया जाएगा।
चलिए सही आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर लखनऊ सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है India Israel and UAE trilateral trade could reach USD 110 billion by which year. तो यहाँ पर इंडिया इजराइल और यूएई का जो यहाँ पर तीन दोनों देशों का ट्रेड है वो यहाँ पर 110 मिलियन कब तक हो जाएगा? चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर सी है, 2030 सही आंसर हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है यहाँ पर Neelam Sawhney has been appointed as the new state election commissioner of which state. तो नीलम साहनी जो है किस यहाँ पर कह सकते हैं जो है यहाँ पर राज्य की नई यहाँ पर इलेक्शन कमिश्नर बनी है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए जो है आंध्र प्रदेश सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर the Shahid Ashfaq Ullah Khan park has been inaugurated in which city. तो यहाँ पर जो शाहिद अशफाक उल्ला खान पार्क है इसका उद्घाटन जो है बेसिकली कहाँ पर किया गया आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी जो है गोरखपुर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, in April 21 which of the following became the fourth Indian firm to hit 6 trillion in the market capitalisation. तो यहाँ पर जो है अभी अप्रैल के महीने में कौन सा यहाँ पर जो है यहाँ पर कंपनी जो है चौथी बन गई है जो यहाँ पर 6 मिलियन जो यहाँ पर रुपए है उसको उसके जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है उसको यहाँ पर क्रॉस कर चुकी है या फिर हिट कर चुकी है। चलिए सही answer option B Infosys limited सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर which is the best year for wind industry according to the global wind report 2021। तो ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2021 के अनुसार कौन सा साल यहाँ पर विंड इंडस्ट्री के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा है? चलिए सही आंसर ऑप्शन जो है बी सी यहाँ पर जो है 2020 वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते क्वेश्चन है which country has announced a ban on British individual and institution. तो यहाँ पर किस देश ने जो अभी ब्रिटिश इंडिविजुअल और इंस्टीट्यूशन पे बैन लगा दिया है?
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन जो है बी चाइना सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, the Nike manufacturing purchasing manager index compiled by IHS Markit decline to a seven month low of how much in March 2021। तो Nike manufacturing purchasing managers index जो यहाँ पर I I H S Markit के द्वारा कंपाइल किया गया था, इसमें सात महीने में सबसे यहाँ पर ज़्यादा कमी देखा गया है, कितना का आपको बताना है। चलिए तो सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन जो डी होगा 55.4 पर फोर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। आते हैं यहाँ पर नेक्स्ट पर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर prime minister Narendra Modi has announce the Swarna Jayanti scholarship for which countries youth. यहाँ पर जो है प्रधानमंत्री मोदी ने जो है स्वर्ण जयंती स्कॉलरशिप जो है किस देश के बच्चों के लिए यहाँ पर जो है यहाँ पर निकाला है, आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर बांग्लादेश सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता है, क्वेश्चन है अगला, the Jammu and Kashmir government is hosting a five day long tulip festival in which city from third April twenty one. तो यहाँ पे आपको बताना जम्मू कश्मीर की जो यहाँ पर कह सकते हैं गवर्नमेंट जो है वहाँ पे पाँच दिवसीय यहाँ पर ट्यूलिप फेस्टिवल किस जगह यहाँ पर जो है कह सकते हैं होस्ट करेगी। चलिए सही आंसर ऑप्शन जो यहाँ पर डी है श्रीनगर, वो यहाँ पर जो है सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते क्वेश्चन है which is going to be state with maximum international airport. तो यहाँ पे कौन सा राज्य जो है सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल यहाँ पर एयरपोर्ट वाला जो है कह सकते हैं ये uh, जो है स्टेट बन जाएगा। चलिए सही आंसर जो है इस क्वेश्चन का बेसिकली यहाँ पर हमारा ऑप्शन डी केरला सही आंसर हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन है which organisation has partnered with the ISRO to undertake joint research activity. तो इसरो के साथ अभी किसने जो है पार्टिसिपेट यहाँ कह सकते हैं यहाँ पर पार्टनरशिप जो है वो यहाँ पर किया है।
चलिए ऑप्शन डी जो है यहाँ पर, अ, Indian Institute of Space Science, uh, and Technology सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which, uh, state has launched a unique gift scheme to promote COVID nineteen vaccination in the state? तो किस राज्य यहाँ पर ने जो अभी एक नया स्कीम यहाँ पर कह सकते हैं यूनिक गिफ्ट स्कीम लाया है जिसमें ताकि कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन को बढ़ावा दिया जा सके। सही आंसर यहाँ पर जो है हमारा ऑप्शन जो, अ, कह सकते हैं ए जो होगा उत्तर प्रदेश सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है in tennis who has won Miami Open final in April 21। तो मियामी ओपन फाइनल यहाँ पर किसने जीता अभी टेनिस के अंदर आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन सी जो है ह्यूबर्ट ह्यूरकैकस यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर, अ, अगला, और which bank has signed MOU with Tata Motor to provide loan with the EMI facility for BS six vehicle purchase. यहाँ पे अभी आपको बताना है कि किस बैंक ने यहाँ पर जो है अभी एमओयू, अ, जो है कह सकते हैं साइन किया है मो-, टाटा मोटर के साथ में, ताकि यहाँ पर जो है, अ, जो बी एस सिक्स व्हीकल है वो परचेज करते तो उनको ई एम आई फैसिलिटी दिया जा सके। चलिए सही आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, the foreign ministry of which country is on a two day visit to the India from fifth April. तो यहाँ पर जो है फॉरेन मिनिस्ट्री जो है कैसे किस देश के यहाँ पर जो दो दिनों के लिए भारत यहाँ पर आए। चलिए तो क्वेश्चन, अ, यहाँ पर है, चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर देते जाएं। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन जो है हम पे हमारा ए जो है रशिया सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, the glass sky walk has been inaugurated in which state. तो यहाँ पर जो है आपको बताना है कि ग्लास स्काई वॉक जो है वो कहाँ पर इसका उद्घाटन किया गया था। अ, चार ऑप्शन है, कौन सा राज्य में हुआ था, इसका आपको आंसर बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन है बी यहाँ पर बिहार। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, who has topped the Forbes world's billionaire list for 2021। तो यहाँ पे आपको बताना है बेसिकली कि किसने यहाँ पर जो अभी फोर्ब्स यहाँ पर वर्ल्ड्स बिलियनियर लिस्ट आया 2021 का, उसमें यहाँ पर टॉप किया है।
चलिए सही आंसर ऑप्शन जो यहाँ पर बी है जेफ बेजोस सही आंसर हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है अगला, In April 21 who has reclaimed his post as Asia's richest person. तो यहाँ पे आपको बताना है किसने जो है यहाँ पर अभी अप्रैल के महीने में एशिया का सबसे uh, कह सकते हैं अमीर व्यक्ति के तौर पर अभी जो है यहाँ पर रिक्लेम किया है। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन बी जो है मुकेश अंबानी सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है India held talk on dis disarmament non proliferation and export control with which nation. तो बेसिकली यहाँ पे आपको बताना है कि भारत ने यहाँ पर जो अभी किसके साथ वार्ता किया यहाँ पर डिसआर्मेंटेशन और नॉन प्रोलिफिकेशन और एक्सपोर्ट कंट्रोल के ऊपर। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा बेसिकली जो क्वेश्चन है यहाँ पर ऑप्शन बी जो है ऑस्ट्रेलिया, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, In April 21 who has announced three significant changes for prepaid instrument. तो किसने अभी जो यहाँ पर तीन बड़े बदलाव किए जो प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट है उनसे रिलेटेड अभी अप्रैल के महीने में। सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन बी जो है शशि शक्तिकांत दास यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते क्वेश्चन है अगला, KC Chakraborty who has passed away was associated with working at which apex organisation. तो केसी चक्रवर्ती का यहाँ पर निधन हो गया, किस से यहाँ पर जो संगठन से जुड़े हुए थे आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका जो हमारा ऑप्शन जो बेसिकली इसका होगा हमारा ऑप्शन सी आरबीआई यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है in April 21 the Reserve Bank of India has increased the end of the day balance for account holder how many rupees. यहाँ पर जो अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो है बढ़ा दिया है जो एंड डे बैलेंस है उसको uh, कितने रुपए से।
चलिए सही आंसर जो है इसका बेसिकली जो है हमारा ऑप्शन बी जो है यहाँ पर टू लाख सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, Who has uh, launched instant liquidity facility distributor to retailer finance to empower SME? तो बेसिकली आपको बताना है कि यहाँ पर जो किसने अभी लॉन्च किया है, जो यहाँ पर कह सकते हैं liquidity facility distributor to retailer finance जो है उसको भी किसने लॉन्च किया है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी यहाँ पर भारत पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, Anandam the can the centre of happiness has been inaugurated at which place. तो यहाँ पे आपको बताना है कि आनंदम जो सेंटर फॉर हैप्पीनेस है वो यहाँ पर इसका उद्घाटन जो है बेसिकली जो है कहाँ पर किया गया। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए होगा, I am Jammu सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, where did India Indian army has conducted the ordnance disposal mission operation Tiruvallur. तो यहाँ पे आपको बताना है किस राज्य, यहाँ पर जो भारत के किस राज्य में में यहाँ पर जो है जो ordnance disposal missile operate operation जो यहाँ पर तिरुवल्लूर जो है इसको यहाँ पर किया गया। चलिए सही आंसर की मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा आ, वो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन सी जो है तमिलनाडु से आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, in April 21 which small finance bank has announced it tie up with Axis Security. तो अभी जो है किस यहाँ पर अप्रैल के महीने में किस स्मॉल फाइनेंस बैंक ने अभी टाई अप की घोषणा की है एक्सिस सिक्योरिटी के साथ में। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन जो बेसिकली बी है जना स्मॉल फाइनेंस बैंक सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, India and which country has agreed to joint production production and export of military hardware. तो अभी भारत और किस देश ने यहाँ पर सहमति जताई है कि वो जो यहाँ पर प्रोड्यूस करेंगे यहाँ पर और एक्सपोर्ट करेंगे मिलिट्री हार्डवेयर को।
चलिए सही आंसर ऑप्शन सी होगा, साउथ कोरिया यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, name the giant container ship that blocked traffic in Suez Canal. तो जायंट कंटेनर का नाम बताना है शिप का जो उसने सुएज कैनल को रोक दिया था। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर एवर गिवन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, what is the repo rate decided by monetary policy committee of the Reserve Bank of India in April 21? तो अभी आपको बताना है कि आ, कितना यहाँ पर रेपो रेट जो है वो यहाँ पर कर दिया गया है आ, जो अभी यहाँ पर अप्रैल के महीने में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। चलिए ऑप्शन सी यहाँ पर फोर जो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, China has signed a 25 year strategic cooperation pact with which country? तो यहाँ पर चाइना ने अभी 25 सालों का जो स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन पैक्ट है वो किस देश के साथ यहाँ पर जो है अभी साइन किया है। चलिए सही आंसर इसका जो है यहाँ पर ऑप्शन बी जो है ईरान, वो सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, DD Free Dish has crossed its figure of how many million subscriber. तो डीडी फ्री डिश में जो है यहाँ पर कितने लोग जुड़ चुके हैं आपको बताना कितने मिलियन सब्सक्राइबर लोग। चलिए सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन जो है सी है, 40 मिलियन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, what date of the year is observed as world backup day every year? तो वर्ल्ड बैकअप डे के तौर पर किस दिन मनाया जाता है आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए है, थर्टी फर्स्ट मार्च सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है which film won the best film award at sixty six Filmfare award for the year twenty one. तो यहाँ पे आपको बताना है किस यहाँ पर फिल्म को जो है अभी अवार्ड मिला है सिक्सटी सिक्स फिल्म फेयर अवार्ड जो यहाँ पर हुआ 21 का उसमें।
चलिए सही आंसर ऑप्शन बी है थप्पड़, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which of these day is observed as the international day of drug checking. तो यहाँ पे आपको बताना है कि international day of drug checking जो है कब मनाया जाता है। चलिए सही आंसर ऑप्शन सी होगा यहाँ पर मार्च थर्टी फर्स्ट यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, what was the profession of Ali Dharkar who passed who has passed away. तो अभी uh, जो यहाँ पर अनिल धारकर थे उनका यहाँ पर प्रोफेशन आपको बताना है। अभी यहाँ पर उनका जो है बेसिकली uh, निधन हो गया है। चलिए सही आंसर की मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो है इसका सही आंसर ऑप्शन सी जो है जर्नलिस्ट सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते क्वेश्चन है अगला, which bank has approved the eight thousand crore rupee for bond borrowing. तो किस बैंक ने जो यहाँ पर अभी मंजूरी दी है आठ करोड़ आठ हजार करोड़ यहाँ पर रुपए जो है बॉन्ड बॉन्ड बोरोइंग करने के लिए। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन जो बी होगा आईडीबीआई बैंक सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, in April 21 who has been appointed as secretary ministry of parliamentary affairs. तो आपको बताना है किसे जो अभी नियुक्त किया गया सेक्रेटरी यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स का। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर जो है ज्ञानेश कुमार सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, since the launch of Pradhan Mantri Mudra Yojana how much percent of loan have been given to women entrepreneur. तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के शुरू होने के बाद यहाँ पर कितना परसेंट जो बेसिकली यहाँ पर जो है लोन जो है वुमेन इंटरप्राइज को दिया गया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन जो सी होगा 68% वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which state has passed the special arm police bill 2021। तो यहाँ पर किस, यहाँ पर जो है बेसिकली आपको बताना है कि किसने जो है अभी स्पेशल आर्म पुलिस बिल 2021 को पास किया है।
चलिए सही आंसर ऑप्शन ए जो है बिहार, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, in April 21 which of the following has appointed Subha Tatavarti as chief technology officer. तो यहाँ पर चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर के तौर पर सुभा ततावर्ती को किसने अभी नियुक्त किया है? चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन जो है यहाँ पर बी विप्रो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the international transgender day of visibility is observe on which date. तो यहाँ पे आपको बताना है कि international transgender day of visibility जो है वो कब मनाया जाता है। चलिए सही आंसर ऑप्शन है बी यहाँ पर मार्च थर्टी फर्स्ट यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, in April 21 the centre has approved how many highway project worth worth 670 crore in Jharkhand. तो अभी जो सेंटर ने, केंद्र ने यहाँ पर 670 करोड़ रुपए का झारखंड के अंदर कितने हाईवे को यहाँ पर जो है बेहतर बनाने के लिए दिया गया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर जो है सी 14 यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, what are the target set by India in renewable energy generation by 2030। तो यहाँ पर जो है 2030 जो है उसके उसके यहाँ पर कह सकते हैं 2030 तक जो है भारत रिन्यूएबल एनर्जी जनरेशन कितना कर लेगा। चलिए सही आंसर ऑप्शन जो यहाँ पर सी होगा 450 गीगावाट यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन है अगला, where will the US based crypto currency exchange exchange Coinbase set up its office in India. तो कहाँ पर जो है अभी US based crypto currency exchange Coinbase जो है वो अपना ऑफिस लगाएगी अभी भारत में। चलिए तो सही आंसर आपको बताना है, चार ऑप्शन है, फटाफट से अपना आंसर देते जाइए। मैं ऐसे बात करूँ सही आंसर की तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का वो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी जो है हैदराबाद सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, Asia focused investment firm PAG is hiring whom to lead its biggest boycott in India buy out in India Edelweiss wealth management. तो यहाँ पे आपको बताना है कि एशिया फोकस इन्वेस्टमेंट जो पैग है उसने अभी किसको यहाँ पर जो है चुना है ताकि वो जो है यहाँ पर एडलविस मैनेजमेंट यहाँ पर वेल्थ मैनेजमेंट जो है उसको यहाँ पर उसके लिए यहाँ पर जो चुना गया है बेसिकली आपको बताना है।
चलिए सही आंसर ऑप्शन जो है बी यहाँ पर पंकज राजस्थान सही आंसर हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है अगला, in April 21 who has been appointed as the senior vice president and head Saatchi and Saatchi propagate. तो आपको बताना है कि किसे जो यहाँ पे नियुक्त किया गया vice president, senior vice president और हेड यहाँ पर के तौर पर सांची एंड सांची प्रोपागेट का। चलिए सही आंसर यहाँ पर जो है इसका वो यहाँ पर हमारा ऑप्शन जो ए है सबा इकबाल सही आंसर यहाँ पर जो है बेसिकली जो यहाँ पर है सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पर, in which state all government offices of the state will work five day in a week from Monday to Friday the next three month. तो यहाँ पर अगले तीन महीनों के लिए किस राज्य ने जो है अभी आ, किस राज्य में जो अभी पाँच दिनों का यहाँ पर कह सकते हैं काम होगा, इसके अलावा जो है मंडे से फ्राइडे ये चलेगा। तो किसने ये कहा है आपको बताना है। चलिए बात करते हैं सही आंसर की, तो इसका जो सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का यहाँ पर बेसिकली जो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था, जो यहाँ पर क्वेश्चन था कि किस जो यहाँ पर ऑफिस ऑफिस जो यहाँ पर किस राज्य में पाँच दिन तक चलेगा, तो सही आंसर ऑप्शन बी होगा, मध्य प्रदेश सही आंसर हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है who has won the best actor in in a lead role in the sixty six Filmfare award. तो यहाँ पर सिक्सटी सिक्स फिल्म फेयर अवार्ड में किसने जो है यहाँ पर अभी जो है बेस्ट एक्टर के तौर पर चुना गया है। चलिए सही answer option B Taapsee Pannu सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, with whom will PM Modi inaugurate a range of project Indian project in Seychelles virtually. अभी यहाँ पर आपको बताना है प्रधानमंत्री मोदी किस के साथ मिलकर के यहाँ पर जो है इंडियन प्रोजेक्ट को अभी सिसिलिस में यहाँ पर वर्चुअली जो है उद्घाटन करेंगे। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर जो है सही आंसर होगा वेबेल रामकलावन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which nation has registered the world's first COVID nineteen vaccine for animal. तो यहाँ पर आ, किस यहाँ पर कह सकते हैं जो देश ने पहली यहाँ पर जो पहला ऐसा कह सकते हैं देश है जो कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन जो एनिमल के लिए उसके लिए रजिस्ट्रेशन ये जो है किया है।
चलिए सही आंसर इसका जो है यहाँ पर हमारा ऑप्शन ए जो है रशिया सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, defence minister of Kazakhstan lieutenant general Nurlan Yermekbayev visit which of the following city in April. तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो यहाँ पर डिफेंस मिनिस्टर है कजाकिस्तान के जनरल नूरलन, वो यहाँ पर जो है किस यहाँ पर शहर जो है भारत के अभी आए हैं। चलिए सही आंसर ऑप्शन डी यहाँ पर जो है बोथ ए एंड बी सही होगा, जोधपुर और जैसलमेर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अगला क्वेश्चन है, what amount of capital infusion was announced by the government for banks in fiscal 2021। तो यहाँ पर अभी आपको बताना है कितने रुपए यहाँ पर जो सरकार के द्वारा बैंक में लगाया जाएगा ताकि जो है वहाँ पर बेसिकली जो है इसको यहाँ पर जो बैंक के अंदर जो है लगाया जाने वाला गवर्नमेंट के द्वारा आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन है यहाँ पर बी फोर्टीन हंड्रेड फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड करोड़ सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, who has been awarded the Saraswati Samman 2020। Saraswati Samman 2020 जो है किसे यहाँ पर बेसिकली बताना आपको दिया गया है। चलिए सही आंसर इसका जो ऑप्शन ए यहाँ पर सलमान कुमार लिम्बले सही आंसर। आता है अगला क्वेश्चन है, who is the author of the book titled one hundred twelve hundred thirty two kilometre the long journey journey home. तो इसके जो ऑथर है आपको बताना है लेखक कौन है। चलिए सही आंसर जो है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी विनोद कपरी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है who flagged off India Russia friendship car rally in April 2021। तो यहाँ पर आपको बताना है कि किसने जो है uh, अभी हरी झंडी दिखाई है India Russia friendship car rally की यहाँ पर अप्रैल महीने में। चलिए तो इसका जो सही आंसर होगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन बी होगा, डॉक्टर जितेंद्र सिंह सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, when is world autism awareness day is observe. तो वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे जो है कब मनाया जाता है आपको बताना है।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी है, सेकेंड अप्रैल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है who will participate in leaders summit on climate in April 2021। तो कौन जो है यहाँ पर पार्टिसिपेट करेगा लीडर समिट ऑन क्लाइमेट पर यहाँ पर अप्रैल के महीने में? चलिए तो ऑप्शन ए यहाँ पर नरेंद्र मोदी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, according to a report by ACI world wide which of which country has topped in real time payment transaction in 2020। तो यहाँ पर अभी आपको बताना कि एसीआई वर्ल्ड वाइड के अनुसार यहाँ पर किस देश ने जो है यहाँ पर टॉप किया है रियल टाइम पेमेंट ट्रांजैक्शन 2020 के अंदर। चलिए सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए इंडिया यानी हमारा देश भारत सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, in April 2021 India along with which of the following countries has condemned all form of terrorism including cross border terrorism. तो यहाँ पे अभी जो है, uh, यहाँ पर जो है भारत ने जो है किस यहाँ पर देश के साथ जो है अभी यहाँ पर कह सकते हैं कंडेम किया है, क्रिटिसाइज किया है जितने भी यहाँ पर टेररिज्म है जो, जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म होते हैं उनको यहाँ पर। तो यहाँ पे ऑप्शन चार है सही आंसर आपको बताना है। चलिए सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन बी जो है मालदीव सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which of the following bank sell its UK arm to open paid paid holding limited. तो कौन uh, सी बैंक जो है यहाँ पर अपना यूके जो यहाँ पर बैंक है बेसिकली उनका यूके का जो हिस्सा है ओपन पेड को, ओपन पेड होल्डिंग लिमिटेड को बेच देगी। ऑप्शन चार है सही आंसर आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए होगा एक्सिस बैंक यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which round of Indo China military commander level talk took place on 9 April 21। तो यहाँ पे अभी जो है Indo China military commander level की जो यहाँ पर वार्ता हुई नौ अप्रैल को, वो वो जो है कौन सी राउंड थी वहाँ पर आपको बताना है, यानी कौन से बार यहाँ पर हुआ।
चलिए सही आंसर इसका जो है ऑप्शन डी यहाँ पर 11 सही आंसर हो जाएगा। ये इलेवेंथ राउंड यहाँ पर थी। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है अगला, Praj Industry has bagged an order from Godavari Bio Refinery Limited in which of the following state to set up a syrup based ethanol plant with the largest capacity in India. तो प्राज इंडस्ट्री को यहाँ पर एक ऑर्डर मिला है गोदावरी बायो रिफाइनरी लिमिटेड से, जिसमें यहाँ पर उनको जो है सिरप बेस्ड इथेनॉल प्लांट को यहाँ पर लगाना है किस राज्य के अंदर। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए तो बिल्कुल, अ, फटाफट से अपना आंसर देते जाइए, सारे क्वेश्चन में अपना आंसर दे सकते हैं, तो फटाफट से आंसर कमेंट करते जाइए। चलिए सही आंसर की मैं बात कर लेता हूँ इस क्वेश्चन का, तो यहाँ पर जो ऑप्शन है हमारा डी कर्नाटका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which movie bagged the top prize at 2021 Producers Guild of America award. तो यहाँ पर अभी जो 2021 का Producer Guild of America award है, इसमें किस, अ, मूवी ने यहाँ पर जो है टॉप किया है। चलिए सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी हमारा नोमैड लैंड सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which of the following will put in fresh investment to tune of 3000 crore on its electric vehicle business in the next 3 years. तो यहाँ पे अभी आपको बताना है कि कौन जो है अपना 3000 करोड़ रुपए यहाँ पर जो है अगले 3 सालों में यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल बिजनेस में लगाएगा, इन्वेस्ट करेगा। चलिए सही आंसर जो है यहाँ पर option B Mahindra and Mahindra Limited सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, who will serve as director general of ESIC। तो ESIC के, uh, डायरेक्टर जनरल जो है कौन यहाँ पर बने, uh, हैं अभी आपको बताना है। चलिए सही answer option A Mukhmeet S Bhatia सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, in April 2021 which of the following has announced the launch of its mentor connect program. तो यहाँ पर अभी आपको बताना है, अ, कि किसने जो है यहाँ पर लॉन्च किया है mentor कनेक्ट प्रोग्राम को।
चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर अमेजॉन इंडिया सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, when is the international children's book day observe? तो इंटरनेशनल चिल्ड्रन बुक डे जो है वो किस दिन मनाया जाता है आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका भी ऑप्शन यहाँ पर बी जो है सेकेंड अप्रैल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which state UT government announced a free travel facility for women in government buses running within the state UT. तो अभी जो है किस राज्य ने यहाँ पर जो है अभी घोषणा की है अभी कि ये जो है फ्री ट्रैवल प्रोवाइड करेंगे जितनी भी वुमेन हैं, जितनी भी महिलाएँ हैं जो, uh, जो गवर्नमेंट बसेस में सफ़र करती है राज्य के अंदर उनको। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है। अब भी यहाँ पर जो है रिसेंटली मतलब कह सकते हैं जो, अ, कह सकते हैं अप्रैल मार्च के महीने में किसने अभी इस, इस बात को कहा है आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन यहाँ पर बी होगा, पंजाब सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, Fit Day are nutraceutical startup plan to invest how many rupees in crore to expand its presence across the country over the next two year. तो यहाँ पर जो फिट डे जो कि न्यूट्रास्यूटिकल स्टार्टअप है एक, वो यहाँ पर जो है कितने करोड़ रुपए अभी यहाँ पर लगाएगी अगले दो सालों में ताकि वो अपना जो पहचान है वो पूरे देश में फैला सके, बना सके। तो कितने करोड़ रुपए यहाँ पर जो है कह सकते हैं इन्वेस्ट किया जाएगा आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी है यहाँ पर 60 करोड़ सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, who has been made the brand ambassador for Punjab anti corona virus vaccination programme. तो यहाँ पर कौन uh, जो यहाँ पर ब्रांड एम्बेसडर बेसिकली बने हैं Punjab anti corona virus vaccination programme के, आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी है सोनू सूद यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, who has been appointed as the chairperson of the public enterprise selection board. तो पब्लिक एंटरप्राइज सिलेक्शन बोर्ड के चेयरपर्सन के तौर पर किसे नियुक्त किया गया आपको बताना है।
चलिए सही आंसर यहाँ पर जो है हमारा ऑप्शन जो है बेसिकली इसका ए जो है मल्लिका श्रीनिवासन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, the Reserve Bank of India lowered the base rate by how many basis point to 7.8%। तो यहाँ पर अभी जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कितना परसेंट जो बेस रेट है उसे अभी आ, कह सकते हैं घटाया है, जो कि यहाँ पर 7.81% हो गया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर डी होगा, 15 बेस पॉइंट सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर Tata Motor Limited will collaborate with its dealer to build vehicle scrap yard at which of the following place. तो टाटा मोटर लिमिटेड ने जो है अभी कोलैबोरेट किया है किस डीलर के साथ में, ताकि जो है यहाँ पर व्हीकल स्क्रैप यार्ड जो है वो बनाया जा सके किस जगह पर। तो चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी है यहाँ पर ऑल एबव यानी करनाल, हैदराबाद, ग्रेटर नोएडा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which state government has proposed Mahendragarh, Mahendragiri as the second biosphere reserve. तो किस राज्य सरकार ने यहाँ पर अभी जो है महेंद्रगिरी को दूसरा बायोस्फीयर रिजर्व बनाने की यहाँ पर जो है अभी प्रस्ताव रखा है। चलिए तो सही आंसर यहाँ पर जो है हमारा ऑप्शन जो है सी ओडिशा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर in April 21 who is set to become the next chief election commissioner. तो यहाँ पर अभी जो है अप्रैल 2021 में कौन जो है यहाँ पर अगले चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने हैं।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी होगा, सुशील चंद्रा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है which cities hotel ITC Windsor has achieved world's first LEED zero carbon certification. तो यहाँ पर जो है आ, किस शहर की होटल जो आईटीसी विंडसर जो है अभी आ, उन उनको जो है यहाँ पर world first LEED zero carbon certification जो है वो प्राप्त हुआ है, मिला है। चलिए सही आंसर यहाँ पर जो है हमारा ऑप्शन जो बी होगा बेंगलुरु सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर which day is observed as World Parkinson's Day every year. तो वर्ल्ड पार्किंसंस डे जो है किस दिन मनाया जाता है आपको बताना है। चलिए सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी जो है इलेवेंथ अप्रैल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, what is the theme of military exercise Shantir Orgoshena 2021। तो यहाँ पर आपको बताना जो मिलिट्री एक्सरसाइज है शांतिर ऑर्गोशेना 2021 उसका थीम क्या है। चलिए तो सही आंसर इसका जो है ऑप्शन डी यहाँ पर रोबस्ट पीस कीपिंग ऑपरेशन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आ, अगला यहाँ पर Nomadland won how many prizes at the British Academy of Film and Television Art in April 21। तो नोमैडलैंड को यहाँ पर जो है आ, कितने प्राइजेस मिले हैं British Academy of Film and Television Arts यानी बैफ्टा जो अभी हुआ उसमें अप्रैल के महीने में। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए सही आंसर यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी होगा, फोर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है Ramsey Clark passed away in April 2021 from which of the following country does he belong. तो रैमसे क्लार्क का यहाँ पर निधन हो गया, ये जो है किस देश के थे आपको बताना है।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन ए होगा, यूएसए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, as per the rating agency CRISIL the banking system credit will go grow at what percent in financial year 2022। तो यहाँ पर अभी आपको बताना है कि क्रिसिल के अनुसार बैंकिंग सिस्टम क्रेडिट जो है वो कितना परसेंट ग्रो करेगा। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी होगा, 10% सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है what which day marks the birth anniversary of Mahatma Jyotiba Phule. तो यहाँ पर महात्मा ज्योतिबा फूले का जो uh, जयंती है वो किस दिन मनाया जाता है आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी होगा, इलेवेंथ अप्रैल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Rising Sun is acquiring how much percent stake in Magma Fincorp Limited through preferential allotment of equity share. तो राइजिंग सन जो है वो एक्वायर कर रहा है कितना परसेंट स्टेक यहाँ पर मैग्मा फिनकॉर्प लिमिटेड का प्रीफरेंशियल शेयर यहाँ पर इक्विटी शेयर दे करके या फिर अलॉट करके। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन सी होगा, 60% सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, the digital transaction through UPI in the country recorded transaction value of how much amount in March 2021। तो यहाँ पर जो डिजिटल ट्रांजैक्शन के थ्रू जो यहाँ पर कह सकते हैं यूपीआई के थ्रू जो यहाँ पर ट्रांजैक्शन हुआ हमारे देश के अंदर वो एक बेसिकली रिकॉर्ड बनाया है, कितने रुपए का यहाँ पर जो है कह सकते हैं मार्च में ट्रांजैक्शन हुआ आपको बताना है। चलिए तो चार ऑप्शन है, फटाफट से अपना आंसर देते जाइए जो भी आपको सही आंसर लग रहा हो। चलिए सही आंसर ऑप्शन सी है इसका, फाइव लाख फोर थाउजेंड करोड़ यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following unveiled its new high end export oriented manufacturing plant at Dhananshu in April 2021। तो यहाँ पे अभी आपको बताना है कि uh, किसने जो है अभी अपना new high end export oriented जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है धनांशु में उसको अभी उसका अनावरण किया है।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी है यहाँ पर हीरो मोटोकॉर्प यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which country has topped the global gender gap report 2021। तो किस देश ने यहाँ पर जो है अभी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 में टॉप किया है? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए सही आंसर की मैं बात करूँ तो ऑप्शन बी यहाँ पर जो है आइसलैंड यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, which bank has joined hand with N store to digitize offline retailer and small businesses in the country. तो किस बैंक ने यहाँ पर जो है अभी एन स्टोर के साथ यहाँ पर हाथ मिलाया है ताकि जो ऑफलाइन रिटेलर और जो स्मॉल बिजनेसेस है उनको यहाँ पर डिजिटाइज किया जा सके देश के अंदर। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए सही आंसर यहाँ पर हमारा option B Ujjivan small finance bank सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Shri Shirley Williams passed away in April 21। He she was elected to be British Parliament as a Labour law maker in which year. तो यहाँ पर श्रीले विलियम विलियम्स का यहाँ पर निधन हो गया, तो इनको यहाँ पर जो कह सकते हैं ब्रिटिश पार्लियामेंट में लेबर लॉ मेकर के तौर पर कब चुना गया था? चलिए सही आंसर यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन है बी 1964 सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Aniyan Midhun has won gold medal for India in which event. तो यहाँ पर अनियन मिधुन को यहाँ पर जो है किस गेम में यहाँ पर जो है गोल्ड मेडल मिला है, जीता है इन्होंने। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर वुशु सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which of the following has agreed to acquire speech recognition firm Nuance Communication Incorporation for 16 billion dollar. तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस uh, देश यहाँ पर जो है बेसिकली किस कंपनी ने जो यहाँ पर अभी uh, जो है यहाँ पर नुआंस जो कि एक स्पीच रिकॉग्निशन कंपनी है उसको यहाँ पर कह सकते हैं खरीदने की घोषणा की है सोलह मिलियन डॉलर, सोलह बिलियन डॉलर में।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन यहाँ पर डी होगा, माइक्रोसॉफ्ट सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, who has appointed as head of the capacity building commission under mission Karmayogi. तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसे जो है अपॉइंट किया गया है अभी कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन जो कि मिशन कर्मयोगी के अंतर्गत है उसका हेड। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन सी होगा, आदिल जैनुल भाई यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, who is the author of the book titled Supari Palana. तो यहाँ पर सुपारी पलाना के जो बुक के ऑथर है यहाँ पर लेखक है कौन है आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन जो सी होगा यहाँ पर शैलेंद्र जोशी, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हु लॉन्च्ड आहार क्रांति इन अप्रैल 2021। तो यहाँ पर आहार क्रांति को किसने यहाँ पर लॉन्च किया अभी आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन यहाँ पर बी होगा, हर्षवर्धन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, the board of director of Muthoot Finance has approved a payment of an interim dividend of how many rupee per equity share. तो यहाँ पे अभी आपको बताना है कि जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है मुथूट फाइनेंस के, उन्होंने यहाँ पर मंजूरी दी है कि वो जो है यहाँ पर इंटरिम डिविडेंड कितने रुपए प्रति जो इक्विटी शेयर है उसमें यहाँ पर जारी करेंगे। चलिए सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन जो है सी होगा, ट्वेंटी रुपीज यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, India's pay TV industry is projected to grow at a compound annual growth rate of how much percent between 2020 25। तो जो है 20-25 के बीच में यहाँ पर जो भारत का जो पे टीवी इंडस्ट्री है वो कितना परसेंट से जो है जो है यहाँ पर एनुअली जो है कंपाउंड कह सकते हैं कंपाउंड एनुअली जो है कितना परसेंट से ग्रो करेगा। ऑप्शन यहाँ पे चार है, सही आंसर आपको बताना है।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी होगा, सेवन, अ, यहाँ पर परसेंट सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पे, अ, payment Paytm, uh, bank limited registered over how many million, uh, digital transaction in March 2021। तो यहाँ पर जो, अ, पेटीएम पेमेंट बैंक है यहाँ पर इन्होंने कितना मिलियन डिजिटल ट्रांजैक्शन जो है अभी दर्ज किया है यहाँ पर मार्च में। चलिए सही आंसर इसका जो है यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी जो है, अ, 970 मिलियन, अ, यहाँ पर जो है सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर अगला, Yogesh Praveen passed away in April 2021, he was at, uh, awarded Padma Shri in which year. तो यहाँ पर जो है योगेश प्रवीण, अ, जिनका यहाँ पर अभी निधन हो गया, इनको पद्मश्री किस साल मिला था आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन यहाँ पर डी होगा, 2019 सही आंसर हो जाएगा, यानी 2019 सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the 2021 Davis Cup final will be held in which of the following cities. तो डेविस कप फाइनल जो है, अ, 2021 का वो किस शहर में होगा आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी होगा, ऑल एबव सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, uh, who has been appointed as the additional director of a Britannia Industry Board। तो यहाँ पर जो है ब्रिटानिया इंडस्ट्री बोर्ड के एडिशनल, uh, डायरेक्टर के तौर पर किसे अपॉइंट किया गया है, नियुक्त किया गया, आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन जो है यहाँ पर सी उर्जित पटेल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, uh, 13 April 21 marks, uh, which anniversary of the Jallianwala Bagh massacre। तो यहाँ पे जो जलियांवाला बाग, अ, कांड हुआ था उसका यहाँ पर जो है पुण्यतिथि यहाँ पर 13 अप्रैल को कौन सा मना आपको बताना है। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन यहाँ पर जो है सी वन हंड्रेड सेकेंड सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, the international day for mine awareness and assistance in mine action celebrated on which day. तो यहाँ पर जो इंटरनेशनल डे है माइन अवेयरनेस और असिस्टेंट इन माइन एक्शन का, वो कब मनाया जाता है आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी होगा, अप्रैल फोर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, the Paytm Money opened its development and technology centre in which city. तो पेटीएम मनी ने अपना डेवलपमेंट और टेक्नोलॉजी सेंटर कहाँ पर जो है खोला है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन यहाँ पर ए जो है पुणे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which bank has become the first bank to partner with PhonePe to issue FASTag. तो किस बैंक ने यहाँ पर जो है फोन पे के साथ जो है कह सकते हैं टाई अप किया है, पार्टनरशिप किया है ताकि फास्टैग को जारी कर सके। चलिए सही आंसर ऑप्शन सी होगा, आईसीआईसीआई बैंक सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which of the following has launched Quantral a new business division to address gap in workflow progress management. यहाँ पर अभी आपको बताना है किसने जो है क्वेंट्रल को लॉन्च किया ताकि जो नया बिजनेस डिवीजन बेसिकली लाया है ताकि जो यहाँ पर वर्क फ्लो प्रोसेस मैनेजमेंट है उसके जो गैप है उसको यहाँ पर एड्रेस कर सके, देख कर देख रेख कर सके। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर जो है डी होगा, जोहो कॉर्पोरेशन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन है अगला, who has been appointed as the brand ambassador of Digit Insurance. तो डिजिट इंश्योरेंस के ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर किसे जो है नियुक्त किया गया है आपको बताना है। चलिए तो चार ऑप्शन है, बिल्कुल फटाफट से अपना आंसर देते जाइए, जो भी सही आंसर लग रहा है अपना आंसर आप दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन के अंदर, फटाफट से अपना आंसर देते जाएं।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन सी होगा हमारा विराट कोहली सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते क्वेश्चन है अगला, Odisha plan to provide tap water connection to all rural household by which year. तो ओडिशा यहाँ पर चाहता है कि जितने भी जो ग्रामीण घर है यहाँ पर उनको यहाँ पर टैप वाटर कनेक्शन जो है दिया जा सके, कब तक, किस साल तक। तो चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन जो सी है 2024 सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, Which nation's women's cricket team has created the world record for registering the most consecutive ODI win. तो किस देश की यहाँ पर महिला क्रिकेट खिलाड़ियों ने जो यहाँ पर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है लगातार ओडीआई मैच को जीत करके। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन जो है बेसिकली सी ऑस्ट्रेलिया से आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, Toshiba corporation chief executive officer Nobuaki Kurumatani will be replaced by whom. तो यहाँ पर जो तो, तोशिबा कॉर्पोरेशन का जो सीईओ है यहाँ पर जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है नोबुआकी, उनको यहाँ पर अभी जो है रिप्लेस किया जाएगा, उनके जगह कौन यहाँ पर नए सीईओ बनेंगे आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर संतोषी शुनाकावा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, Which program was launched by the Niti Aayog to promote the support deep science based startup. तो यहाँ पर अभी आपको बताना है कि किसने जो यहाँ पर लॉन्च किया है नीति आयोग, uh, यहाँ पर बेसिकली जो है किसने जो लॉन्च किया है यहाँ पर जो स्टार्टअप्स है साइंस डीप साइंस बेस्ड आधारित उनको प्रमोट और सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर नीति आयोग के द्वारा कौन सा प्रोग्राम। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन सी होगा, ए I am prime सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, the World Bank and A I I B has approved a loan for 219 crore drinking water project in which state. तो यहाँ पर अभी आपको बताना है कि वर्ल्ड बैंक और ए आई आई बी ने अभी मंजूरी दी है लोन की 219 करोड़ की ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट के लिए किस राज्य में।
चलिए सही आंसर इसका जो है ऑप्शन डी यहाँ पर पंजाब सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, with whom did president World Bank Group David Malpass meet through virtual mode in April 2021। तो अभी जो यहाँ पर जो प्रेसिडेंट है वर्ल्ड बैंक ग्रुप के डेविड मालपास, उन्होंने यहाँ पर अब मीटिंग किया, बेसिकली किससे मिला यहाँ पर अभी आपको बताना है। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। <clears throat> चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा बी है, निर्मला सीतारमन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the central government has decided to retain what percent inflation target for 2021-2026। तो यहाँ पर जो है केंद्र सरकार ने जो है अभी 2021 से 2026 तक के लिए जो इन्फ्लेशन टारगेट है वो कितना परसेंट रखा है आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर डी होगा, 4% सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which country has topped in prime time for real time report 2021। तो यहाँ पे अभी आपको बताना है prime time for real time report 2021 में किसने टॉप किया है। चलिए तो बिल्कुल जल्दी से फटाफट से अपना आंसर देते जाइए जो भी आपको सही आंसर लग रहा हो। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन ए यानी इंडिया, हमारा देश भारत जो है सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन अगला, in April 21 the chief minister of which state has released an amount of rupees 52 crore for 52 district of the state. तो यहाँ पर जो है अभी अप्रैल के महीने में uh, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जो है 52 करोड़ रुपए जो है अभी 52 अलग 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 यहाँ पर कह सकते हैं जिलों के लिए यहाँ पर जो है जारी किया है, राज्य के जिलों के लिए। तो किसने किया आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी होगा, मध्य प्रदेश सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, what is the world merchandise trade volume growth for 2021 projected by WTO। तो डब्ल्यूटीओ के अनुसार यहाँ पर जो world merchandise trade volume growth है वो कितना होगा 2021 के लिए।
चलिए सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी जो है 8.5% सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, who is the author of the book titled Neeli Marani my mother my hero. तो यहाँ पर आपको बताना है कि इस बुक के लेखक कौन है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी अच्युता समंता सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which organisation has launched the Sankalp Se Siddhi village connect drive. तो यहाँ पर संकल्प से सिद्धि विलेज कनेक्ट ड्राइव जो है इसको किसने लॉन्च किया है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी यहाँ पर ट्रेफेड यानी कि T R I F E D सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which state has become the first to provide health insurance for all its resident. तो कौन सा राज्य यहाँ पर पहला राज्य बना है जिसने सारे जो यहाँ के लोग हैं उनके लिए जो है, अ, हेल्थ इंश्योरेंस फ्री में बेसिकली इनको दिया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर राजस्थान सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, how much amount has been contributed by India for gender equality and women empowerment to United Nation. तो यहाँ पे आपको बताना है कितने रुपए यहाँ पर, कितने यहाँ पर जो है डॉलर यहाँ पर बेसिकली भारत के द्वारा gender equity and women empowerment के लिए जो है यूनाइटेड नेशन को दिया जाएगा। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए, अ, यहाँ पर ऑप्शन बी है यहाँ पर 3 लाख डॉलर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, uh, which state accounted for the highest collection of 90,000 crore from small saving scheme like PPF and NSC। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस राज्य में सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पर 90,000 करोड़ रुपए जो है अभी स्मॉल सेविंग स्कीम और जैसे कि पीपीएफ और एनएससी से यहाँ पर जो है अभी कलेक्ट हुए हैं, प्राप्त हुए हैं।
चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन बी होगा, वेस्ट बंगाल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which of the following has recorded a turnover of 164.33 crore in 2021। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसने जो है यहाँ पर अभी जो है 164.33 करोड़ यहाँ पर जो है 2020-21 में जो है टर्नओवर अभी रिकॉर्ड किया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी है India medicine pharmaceutical corporation limited सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हुआ है change into the primary and youngest J N K writer to recreate a life time of Habba Khatoon poetry. तो यहाँ पर अभी जो है कौन जो है अभी प्राइमरी और साथ ही साथ युवा जो है जे एन के राइटर के तौर पर अभी कह सकते हैं बदला है, ताकि और इसके अलावा यहाँ पर जो है इन्होंने हब्बा खातून पोएट्री का जो है यहाँ पर रिक्रिएट किया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए होगा, सोहिला साबिर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है what is the theme of world health day 2021। तो वर्ल्ड हेल्थ डे 2021 का थीम आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन सी है यहाँ पर building a fairer healthier world for everyone. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, the European Union is expecting how many million Pfizer corona virus vaccine doses earlier than expected. तो यहाँ पर यूरोपियन यूरोपियन यूनियन जो है चाहता है कि कितने मिलियन उनको फाइजर कोरोना वायरस वैक्सीन जो है वो उनको जितना उन्होंने पहला सोचा था उससे पहले यहाँ पर मिल जाए। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी होगा यहाँ पर 50 मिलियन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, Bhagwati Singh who has passed away was the founding member of which political party. तो भगवती सिंह जिनका निधन हो गया ये फाउंडिंग मेंबर थे किस पार्टी के? चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी होगा, समाजवादी पार्टी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, who has been appointed as the new revenue secretary. तो न्यू रेवेन्यू सेक्रेटरी के तौर पर किसे नियुक्त किया गया आपको बताना है।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी होगा, तरुण बजाज सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, what is the projected growth rate for India for finance fiscal 2021, 2022 2023 as per M I M F. तो आई एम एफ के अनुसार भारत का जो, अ, यहाँ पर ग्रोथ रेट है 2022-23 के लिए वो कितना होगा आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर जो है ए 6.9% सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, the international day of reflection on the 1994 Rwanda genocide is observed on which day. तो यहाँ पर आपको बताना है कि ये जो दिन है ये कब मनाया जाता है। चार ऑप्शन है, फटाफट से। चलिए सही आंसर ऑप्शन सी है यहाँ पर 7 अप्रैल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, who has won the Miami Open tennis 2021 women single title. तो किसने जो है अभी Miami Open tennis 2021 women single title जीता है? चलिए सही आंसर ऑप्शन डी है यहाँ पर एस लाइक बार्टे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which of the following has signed a deal to buy renewable energy in India from a local firm wind project. तो किस ने यहाँ पर जो है अभी एक डील साइन किया है और जिसके थ्रू यहाँ पर जो रिन्यूएबल एनर्जी है भारत के अंदर लिया जाएगा और जो कि यहाँ पर जो लोकल फर्म यहाँ पर है विंड पावर प्रोजेक्ट है उनसे लिए लिया जाएगा। चलिए सही आंसर ऑप्शन सी है फेसबुक यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, the World Health Day is observed every year on which day. तो वर्ल्ड हेल्थ डे जो है कब मनाया जाता है आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर अप्रैल 7 सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, how many digit H S N code will be mandatory in invoice for businesses of turnover of more than in rupees 5 crore. यहाँ पर कितना एच एस एन कोड यहाँ पर जो जरूरी है इनवॉइस के अंदर जो जिनका भी टर्नओवर 5 करोड़ से ऊपर है उनके लिए।
चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर जो है बी होगा, सिक्स यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the United Nation declared which day as the international day of conscience. तो यहाँ पर जो है इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस के तौर पर किस दिन को यहाँ पर जो है यूनाइटेड नेशन ने घोषित किया है? चलिए सही आंसर ऑप्शन ए है अप्रैल फाइव यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ministry of chemical and fertiliser has approved approval accorded uh, approval to how many party applicant under production link incentive scheme. तो मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल और फर्टिलाइजर ने यहाँ पर अभी जो है कितने यहाँ पर जो है कह सकते हैं एप्लीकेंट को जो अप्लाई किया है जिन्होंने, उनको प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम के तहत मंजूरी मिल गई है। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन बेसिकली डी हो जाएगा, सिक्सटीन यहाँ पर जो है सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, who has won the A M Turing award 2020। यहाँ पर तो ए एम टर्निंग अवार्ड 2020 किसने जीता है आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर बी होगा, अल्फ्रेड वी आओ सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, name the winner of the thirtieth G D Birla award for scientific research for the year 2021। तो यहाँ पर जो है अभी आपको बताना है कि जो thirtieth G D Birla award जो हुआ साइंटिफिक रिसर्च का 2021 का, उसका नाम क्या है। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर बी होगा, सुमन चक्रवर्ती सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, in April 21 the centre has decided to import how many metric ton of medical oxygen to address the shortage in the hospital. तो यहाँ पर अभी uh, केंद्र ने जो है कितना यहाँ पर मैट्रिक टन जो ऑक्सीजन है उसको यहाँ पर इंपोर्ट करने की घोषणा की है, क्योंकि यहाँ पर जो शॉर्टेज है हॉस्पिटल के अंदर उसको पूरा किया जा सके। चलिए सही आंसर इसका जो है यहाँ पर हमारा option C fifty thousand metric ton सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, who has become the first women director general of the National Council of Applied Economic Research. तो यहाँ पर uh, जो National Council of Applied Economic Research है उसके यहाँ पर पहली वुमेन डायरेक्टर जनरल कौन बनी है आपको बताना है।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन सी है यहाँ पर पूनम गुप्ता सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which bank has recently become co promoter of Max Life Insurance Company. तो मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के को प्रमोटर के तौर पर जो है कौन अब, अ, बेसिकली जो है कौन सा बैंक जो है अभी, अ, बना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन, अ, डी होगा, एक्सिस बैंक सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, which of the following has announced a first of its kind carbon removal initiative called Restore Fund. तो यहाँ पर बताना है कि, अ, अपने आप में जो पहला कार्बन रिमूवल इनिशिएटिव है जो कि यहाँ पर रिस्टोर फंड है उसको यहाँ पर, अ, उसकी यहाँ पर घोषणा जो है की गई है किसके द्वारा। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन यहाँ पर डी होगा, एप्पल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, Ramkaran Verma has been appointed as ambassador of India to which country. तो रामकरण, अ, वर्मा जो है उनको अपॉइंट किया गया भारत देश का कि, अ, भारत देश का यहाँ पर जो है किस देश में जो है दूत के तौर पर यहाँ पर जो एम्बेसडर के तौर पर यहाँ पर भेजा गया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन डी है, गैबून सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Ranjit Sinha passed away in April 2021, he was the former director of which of the following. तो रंजीत सिन्हा का निधन हो गया अभी, ये किस, अ, अ, के थे यहाँ पर, अ, कह सकते हैं डायरेक्टर यहाँ पर, अ, आपको बताना है। चलिए तो सही आंसर यहाँ पर जो है हमारा ऑप्शन जो बेसिकली इस क्वेश्चन का, अ, जो ऑप्शन बी है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which institution I develop a touch sensitive watch for visually impaired person. तो विजुअली इम्पेयर्ड पर्सन के लिए जो है किसने टच सेंसिटिव, सेंसिटिव यहाँ पर वॉच बनाया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी है आईआईटी कानपुर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Larsen and Toubro's power transmission and distribution business has won order to design and construct two sub station in which city in UAE. तो यहाँ पे आपको बताना है कि लार्सन एंड टॉब्रो को जो है, जो कि एक, अ, पावर ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस है, उनको यहाँ पर एक ऑर्डर मिला है, अ, बनाने के लिए, कंस्ट्रक्ट करने के लिए और डिजाइन करने के लिए सब स्टेशन यूएई के किस, अ, यहाँ पर शहर में है।
चलिए सही आंसर ऑप्शन बी है, दुबई सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, who has been appointed as the mission director of Atal Innovation Mission. तो यहाँ पर अटल इनोवेशन मिशन के मिशन डायरेक्टर के तौर पर किसे नियुक्त किया गया आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर डी होगा, चिंतन वैष्णव यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, in April 21 Larsen and Toubro Infotech Limited has appointed whom as chief financial officer. तो यहाँ पर लार्सन एंड टोब्रो ने चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के तौर पर जो है किसे यहाँ पर नियुक्त किया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर होगा, अनिल रणधीर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, RBI projected India's real GDP growth for 21-22 at how much percent in its monetary policy. तो यहाँ पर आरबीआई ने जो है इंडिया का जो जीडीपी ग्रोथ है वो कितना 21-22 के लिए बताया है अभी मॉनेटरी पॉलिसी में आपको बताना है। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। तो आपको अपना आंसर जो भी सही लग रहा है बिल्कुल देते जाए। ये क्वेश्चन आपके लिए टास्क है, बेसिकली हमने सारे क्वेश्चन करा रखे हैं, तो इस इस क्वेश्चन का आपको जो है ये आपके टास्क है, इसको आपको खोजना है इसका सही आंसर क्या होगा और यहाँ पे कमेंट करके बताना है। Who has been appointed as the head of BCCI anti corruption unit. तो बीसीसीआई एंटी करप्शन यूनिट के जो है हेड किसे नियुक्त किया गया आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन डी होगा, साबिर हुसैन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, GMR Group has announced the launch of GMR Aerocity in which of the following cities. GMR Group जो है कहा था कि जीएमआर एरोसिटी जो है किस शहर में खोला जाएगा आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर डी होगा, हैदराबाद सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which Indian state would be the first one to have green energy towns. तो यहाँ पर आपको बताना है कौन सा राज्य जो है पहला राज्य बन गया जिसके बाद दो ग्रीन एनर्जी टाउन्स यहाँ पर शामिल हैं। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन ए होगा, केरला, बिहार यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, McDonald's India has appointed whom as its brand ambassador. तो मैकडोनल्ड इंडिया ने किसे जो अपना ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर यहाँ पर चुना है आपको बताना है।
चलिए सही आंसर ऑप्शन बी है यहाँ पर रश्मिका मंदाना सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which state has signed an MOU with Wadhwani AI for benefit of cotton farmer. तो किस यहाँ पर राज्य के ने यहाँ पर जो एमओयू साइन किया वाधवानी एआई के साथ में, ताकि जो कॉटन फार्मर है उनको बेनिफिट दिया जा सके। चलिए सही आंसर इस क्वेश्चन का जो है हमारा ऑप्शन जो है बी यहाँ पर तेलंगाना सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, who has won a gold medal in Asian wrestling championship in Almaty Kazakhstan in April 21। तो यहाँ पर किसने जो है गोल्ड मेडल जीता है एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप जो कि कजाकिस्तान में हुआ वहां पर। चलिए सही आंसर इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन सी है सरिता मोर, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, which state become the first state to start monthly micro scholarship programme for student. तो कौन सा राज्य पहला राज्य बन चुका है जिसने मंथली माइक्रो स्कॉलरशिप प्रोग्राम जो छात्र हैं उनके लिए शुरू किया है? चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन है ए यहाँ पर सिक्किम सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, the first batch COVID nineteen vaccination Sputnik V of which country will be delivered to India in April. तो अभी जो है पहला बैच जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जो कि स्पुतनिक वी का है वो भारत जो है कब यहाँ पर किस देश से पहुंचेगा? चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन यहाँ पर जो है ए होगा, रशिया सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, how much amount will be invested by Dutch Development Bank FMO in green growth equity fund. तो कितने रुपए यहाँ पर जो है इन्वेस्ट किए जाएंगे एफएमओ के द्वारा ग्रीन ग्रोथ इक्विटी फंड में? चलिए सही आंसर ऑप्शन ए है 137 मिलियन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, recently how many highway project have been approved in Uttarakhand worth rupees 1210 crore. तो यहाँ पर आपको बताना है कि 1210 करोड़ रुपए का जो उत्तराखंड का कितने हाईवे प्रोजेक्ट जो है उसकी मंजूरी अभी दी गई है।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा सी है 28 यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, name the Indian army officer who recently broke his own two Guinness world record for fastest solo cycling. तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस इंडियन आर्मी ऑफिसर ने दो यहाँ पर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड खुद का ही तोड़ा है यहाँ पर सबसे तेज सोलो साइकिलिंग करके। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी है यहाँ पर भारत पन्नू सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, India has agreed to institute a strategic partnership on water with which country. तो यहाँ पर जो है भारत ने जो है यहाँ पर अभी सहमति जताई है स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की पानी के ऊपर किस देश के साथ में। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन यहाँ पर सी जो है नीदरलैंड सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, the India's first electric vehicle lithium battery plant will be set up in which state. तो यहाँ पर भारत का पहला electric vehicle lithium battery plant जो है कहाँ पर सेटअप किया जाएगा आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए है यहाँ पर कर्नाटका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, in April 21 Twitter has appointed whom as a director of engineering. तो ट्विटर ने किसे अभी डायरेक्टर ऑफ इंजीनियरिंग के तौर पर नियुक्त किया है? चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन सी है यहाँ पर अपूर्वा दलाल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है अगला, Who has won the Best Actor Award at British Academy Film Award BAFTA 2021? तो यहाँ पर किसने जो है अभी बेस्ट एक्टर अवार्ड जीता है अभी ब्रिटिश एकेडमी फिल्म अवार्ड 2021 में? चलिए सही आंसर ऑप्शन डी यहाँ पर सर एंथोनी हॉपकिंस सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, which application was launched at ICCR Foundation Day held in Beijing? तो यहाँ पर जो है आईसीसीआर फाउंडेशन डे जो यहाँ पर बीजिंग में उसमें कौन सा एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया?
चलिए सही आंसर यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन है बी लिटिल गुरु सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, the book Akhtari the life and music of Begum Akhtar will be released by which publication. तो यहाँ पर जो है, जो बुक है यहाँ पर Akhtari the life and musician of Begum Akhtar, ये जो है किसके द्वारा रिलीज, किस पब्लिकेशन के द्वारा रिलीज जो है किया जाएगा। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन जो ए है यहाँ पर हार्पर कॉलिन्स सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which union minister has presented the AICTE Lilavati award 2021। तो किस यहाँ पर यूनियन मिनिस्टर ने अभी AICTE लीलावती अवार्ड 2020 को यहाँ पर दिया है, प्रेजेंट किया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन डी है यहाँ पर रमेश पोखरियाल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, conference on homeopathy road map for integrative medicine has been organise in which city. तो यहाँ पर जो है कॉन्फ्रेंस एक होम्योपैथी रोड मैप इंटीग्रेटिव जो मेडिसिन है यहाँ पर इसके ऊपर ऑर्गेनाइज हुआ अभी किस शहर में। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन यहाँ पर जो सी है न्यू दिल्ली, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, who will head the Indonesian app giant company GoTo. तो कौन जो यहाँ पर हेड करेंगे जो यहाँ पर इंडोनेशियन ऐप जायंट है कंपनी गोटू को। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर एंड्रे सोसिलिस्टो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, in April 21 Carat India has announced the appointment of whom as executive vice president. तो कैरेट इंडिया ने किसे जो है अभी नियुक्त किया है एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर। चलिए सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर जो बी है दीपिका बैसिन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, which state has plan to provide 100% tap water connection to all household before March 2022। तो यहाँ पर किस यहाँ पर जो है राज्य ने यहाँ पर प्लान किया कि वो 100% पानी का कनेक्शन जो है दे देंगे जितने भी घर हैं वहाँ पर 2022 से पहले, मार्च 2022 से पहले।
चलिए सही आंसर की मैं बात करूँ तो यहाँ पर ऑप्शन सी जो है सिक्किम सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, Serum Institute of India has fixed the price of Covishield vaccine at how many rupees per dose for private hospital. तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने फिक्स किया है कोविशील्ड वैक्सीन का दाम जो कि प्राइवेट हॉस्पिटल के लिए कितना होगा। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन ए है यहाँ पर 600 यहाँ पर रुपीज सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which Indian former coach and has been appointed as coach of men's hockey team of, of USA। तो किस यहाँ पर कौन से भारतीय पूर्व भारतीय कोच जो है यहाँ पर अभी जो मेंस हॉकी टीम है यूएसए के यहाँ पर उसके कोच बने हैं। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी यहाँ पर जो है हरिंदर सिंह सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, noted Bengali poet Shankha Ghosh passed away in April 21, he had been conferred which of the following award. तो यहाँ पर नोटेड बंगाली पोएट शंखा घोष का निधन हो गया और तो इनको कौन कौन से अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। चलिए तो बिल्कुल जल्दी से फटाफट से अपना आंसर देते जाइए। बात करते हैं सही आंसर की, तो ऑप्शन डी यहाँ पर ऑल एबव सही आंसर हो जाएगा, यानी रविंद्र पुरस्कार, साहित्य अकादमी, पद्मा भूषण सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, India's fuel consumption contracted by how much percent in financial year 2021। तो यहाँ पे अभी आपको बताना है कि जो फ्यूल कंजप्शन है भारत का वो कितना परसेंट से घट गया फाइनेंशियल ईयर 21 में। चलिए सही आंसर यहाँ पर हमारा ऑप्शन जो डी है 9.1% सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, Walter Mondale passed away in April 2021, he was a former vice president of which country. तो यहाँ पर अभी जो है वॉल्टर मोंडेले का यहाँ पर निधन हो गया, ये किस देश के पूर्व यहाँ पर जो है वाइस प्रेसिडेंट जो है उपराष्ट्रपति रह चुके थे।
चलिए सही आंसर जो है यहाँ पर इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन जो सी है यूनाइटेड स्टेट, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, the India EU leader meeting will be held in a virtual format on which date in 2021। तो इंडिया ईयू लीडर मीटिंग जो है वो कब होगा, यहाँ पर वर्चुअल मोड में आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन, अ, जो बी है 8 में यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, in which country L and T will set up the 1.5 gigawatt Sudair solar PV project. तो यहाँ पर जो है आपको बताना है कि एल एंड टी कंपनी जो है किस देश में यहाँ पर जो है अभी, अ, 1.5 गीगावाट सुडेर सोलर पीवी प्रोजेक्ट जो है वह स्थापित करेगी। चलिए सही आंसर इसका जो है यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन डी है सऊदी अरेबिया, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, India and the US will coordinate their effort for stability in which of the following countries. तो यहाँ पे आपको बताना है कि इंडिया और जो यूएस है वो यहाँ पर जो है कोऑर्डिनेट करेंगे अभी, ताकि यहाँ पर स्थिरता ला सके, स्टेबिलिटी लाया जा सके किस देश में। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी यहाँ पर अफगानिस्तान सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, which government body has adopted the NITI Aayog 295 Atal Tinker Lab. तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस यहाँ पर गवर्नमेंट बॉडी ने जो अडॉप्ट किया अभी नीति आयोग, अ, का यहाँ पर कह सकते हैं, अ, 295 अटल टिंकर लैब को। चलिए सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी हमारा सी एस आई आर यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many Bangladeshi have featured in the Forbes 30 under 30 list of innovator in ten industry for Asia. तो यहाँ पे आपको बताना है कि कितने जो है बांग्लादेशी को अभी फीचर्ड किया गया फोर्ब्स 30 अंडर थर्टी लिस्ट, अ, में यहाँ पर जो इनोवेटर का है, जो कि 10 इंडस्ट्री जो है उनके यहाँ पर आया है अभी एशिया के लिए। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन, अ, सी जो है 9 यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा।
चलिए क्वेश्चन है अगला, the rewards 123 is a digital saving bank account launched by which bank. तो यहाँ पर जो है रिवॉर्ड 123 एक डिजिटल सेविंग अकाउंट जो कि शुरू किया गया किस बैंक के द्वारा। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा जो सी है एयरटेल पेमेंट बैंक सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, the international day of human space flight is observed on which date. तो international day of human space flight जो है वो किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, आपको बताना है किस दिन मनाया जाता है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आपको अपना आंसर देना है जो भी आपको सही आंसर लग रहा हो। चलिए तो सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन सी अप्रैल 12 जो है यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, India has signed an air bubble agreement with which country. तो एयर बबल एग्रीमेंट किस देश के साथ यहाँ पे भारत ने यहाँ पर अभी साइन किया, आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन ए है हमारा श्रीलंका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which company has launch India's first blockchain based non fungible token for auctioning digital asset. तो किसने अभी यहाँ पर जो है भारत में पहला ब्लॉकचेन बेस्ड जो नॉन फ्यूगेबल टोकन है उसको लाया है ताकि डिजिटल एसेट को ऑक्शन किया जा सके। चलिए ऑप्शन डी यहाँ पर जो है वजीर एक्स यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, What is the estimated GDP growth rate of India in financial year 22 as per the Japanese brokerage company Nomura? तो नोमुरा के अनुसार जो फाइनेंशियल ईयर 22 है उसके लिए यहाँ पर जो इंडिया का जीडीपी है वो कितना एस्टिमेट किया गया आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन ए यहाँ पर 12.6% सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which country has name nor names Nora Al Matrooshi as its first female astronaut.
तो किस देश ने अभी जो यहाँ पर नोरा अल मैत्रोशी का नाम जो है नामित किया है पहले फीमेल एस्ट्रोनॉट के तौर पर? चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा ए जो है यूएई सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Ram Navami was celebrated in different part of the country which date in April 21। तो अभी अप्रैल के महीने में जो यहाँ पर 2021 में जो रामनवमी हुआ वो किस दिन हुआ आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन सी जो है 21 अप्रैल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Satish Kaul passed away, he was related to which field. तो यहाँ पर सतीश कौल का निधन हो गया, ये किस फील्ड से थे आपको बताना है। चलिए तो बिल्कुल जल्दी से फटाफट से अपना आंसर देते जाइए, बात करते सही आंसर की इसका। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर ऑप्शन सी है, एक्टर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the rank of India on the World Press Freedom Index released in April 2021। तो यहाँ पर अभी जो है अप्रैल के महीने में एक यहाँ पर World Freedom Press Freedom Index जो है जारी किया गया, इसमें भारत का कौन सा स्थान है आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी है यहाँ पर 142 सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which nation has become the second worst hit by COVID nineteen in the world. तो यहाँ पर कौन सा देश जो है दूसरा सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन से प्रभावित होने वाला देश यहाँ पर बन चुका है। चलिए तो सही आंसर यहाँ पर जो है इसका ऑप्शन डी यहाँ पर इंडिया सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which of the following has signed a deal with Amazon to build its 5G network on Amazon Web Service Cloud platform. तो किसने यहाँ पर डील साइन किया अमेज़न के साथ में ताकि वो 5G नेटवर्क जो है यहाँ पर Amazon Web Service Cloud platform पर बना सके, बिल्ड कर सके।
चलिए सही आंसर इसका हमारा ऑप्शन बी जो है डिश नेटवर्क सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, who has been awarded by the Golden Globe Honour Foundation. तो गोल्डन ग्लोब ऑनर फाउंडेशन से किसे यहाँ पर जो है आपको बताना सम्मानित किया गया है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन सी यहाँ पर अक्षय कुमार सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, which is the India's first trades platform to record thousand crore monthly transaction by volume. तो यहाँ पर कौन सा भारत का पहला ट्रेड्स प्लेटफॉर्म है जिसने यहाँ पर एक हज़ार करोड़ मंथली ट्रांजैक्शन को जो यहाँ पर पार कर लिया है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन सी जो है receivable exchange of India limited सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, according to the Nomura what is the projected GDP growth rate of India in the calendar year 2021। तो कैलेंडर ईयर 2021 में जीडीपी ग्रोथ कितना होगा यहाँ पर भारत का नोमुरा के अनुसार। तो यहाँ पर कैलेंडर ईयर है, आपको सही आंसर बताना है। चलिए सही आंसर जो है इसका हमारा ऑप्शन बी जो है 11.5% सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, where was the three thousand year old town rise of Aten city discovered. तो यहाँ पे आपको बताना है कि 3000 वर्ष पुराना जो राइज ऑफ एटन सिटी है उसको कहाँ पर खोजा गया। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा सी जो है इजिप्ट, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the international turban day is marked on which day every year. तो इंटरनेशनल टर्बन डे जो है किस दिन मनाया जाता है आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन ए है यहाँ पर 13 अप्रैल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, the world Chagas disease day is marked annually on which date. तो वर्ल्ड चैगस डिजीज डे जो है किस दिन मनाया जाता है आपको बताना है।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा सी जो है 14 अप्रैल सही आंसर हो जाएगा। आता है नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है अगला, A K Walia passed away due to COVID nineteen in April 21, he belong to which of the following field. तो यहाँ पर ए के वाल, अ, अलू, ए के वालिया का यहाँ पर जो है निधन हो गया कोविड नाइन्टीन से, ये किस क्षेत्र से थे आपको बताना है, किस फील्ड से थे ये। चलिए सही आंसर जो है इसका यहाँ पर जो है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी पॉलिटिक्स सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है अगला, who has won the AICTE Lilavati award 2020 under the legal awareness sub theme. तो यहाँ पर अभी आपको बताना AICTE Lilavati award 2020 में किसने जो है अभी लीगल अवेयरनेस सब थीम में यहाँ पर जीत हासिल की है। चलिए सही आंसर इसका यहाँ पर ऑप्शन डी जो है रेडियंट सेठा सीता फ्रॉम थाया थायागराजर पॉलिटेक्निकल कॉलेज। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है अगला, Maulana Wahiduddin Khan passed away from passed away in April 21, he was honoured with the Padma Bhushan in which year. तो यहाँ पर मौलाना वहीउद्दीन खान का निधन हो गया, इनको जो है किस साल पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा जो यहाँ पर है ए 2000 सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है अगला, what is the theme of 2021 Raisina dialogue. तो रायसीना डायलॉग 2021 का थीम आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन सी जो है viral world outbreak outliner and and out of control जो है यहाँ पर इसका थीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, who has won the AICTE Lilavati Award 2020 under the Women's Health sub theme. तो यहाँ पर वुमेन्स हेल्थ जो सब थीम है उसके अंतर्गत AICTE Lilavati award किसने जीता है आपको बताना है।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा जो बी है Walchand institute of technology Maharashtra, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India has been elected to how many United Nation Economic and Social Social Council bodies. तो यहाँ पर भारत को कितने uh, यहाँ पर कह सकते हैं यूएन इकोसोम बॉडी के लिए यहाँ पर जो है चुना गया है। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर थ्री यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, in April 21 Havas Media Group India has promoted whom as head of secretary. तो हैवस इंडिया ग्रुप इंडिया ने किसे जो अभी हेड ऑफ सेक्रेटरी के तौर पर प्रमोट किया है? चलिए सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन जो हमारा बी है संचिता रॉय यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who is the incumbent president of the National Council of Applied Economic Research. यहाँ पे आपको बताना है कि कौन जो है यहाँ पर National Council of Applied Economic Research के यहाँ पर अभी जो है प्रेसिडेंट है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा सी जो है नंदन नीलेकानी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात है, क्वेश्चन है अगला, in April 21 which of the following has launched HyperSense and end to end augmented analytic platform. तो यहाँ पे आपको बताना है किसने जो लॉन्च किया हाइपरसेंस जो कि end to end augmented analytics platform है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा जो बी है सबएक्स लिमिटेड सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, National Titanic Remembrance Day is observed on which date. तो नेशनल टाइटैनिक रिमेम्बरेंस डे जो है किस दिन मनाया जाता है आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी यहाँ पर अप्रैल 15 यहाँ पर जो है आ, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, the Reserve Bank of India has approved the appointment of Atanu Chakraborty as the part time chairman of which bank. तो यहाँ पे जो है अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अतानु चक्रवर्ती को अपॉइंट किया है यहाँ पर, और जो कि यहाँ पर पार्ट बेसिकली देखा जाए तो पार्ट टाइम चेयरमैन जो है यहाँ पर किस बैंक के ये बनेंगे।
चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा जो बी है H D F C bank यहाँ पर वो सही आंसर हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है E Samanta is an electronic market place launched by the government for the benefit of which group. तो ई समंता एक इलेक्ट्रॉनिक मार्केट प्लेस है जो कि सरकार के द्वारा यहाँ पर शुरू किया गया है बेनिफिट देने के लिए किस ग्रुप को। चलिए सही आंसर की मैं बात करूँ तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर होगा वो हमारा ऑप्शन जो है, और यहाँ पर जो इसका ऑप्शन डी है एक्वा फार्मर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following has advised pruning for self care for corona virus patient. तो किसने जो यहाँ पर अभी इसको एडवाइस ये जारी किया है बेसिकली आपको बताना है। चलिए सही आंसर इसका हमारा ऑप्शन जो बी है यहाँ पर यूनियन हेल्थ मिनिस्टर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which of the following state get India's first floating LPG LNG storage and regasification unit. तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन जो है यहाँ पर भारत का पहला फ्लोटिंग एलएनजी स्टोरेज और रिगैसिफिकेशन यूनिट हासिल करेगा। चलिए यहाँ पे ऑप्शन डी महाराष्ट्र सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which city will host twenty second Laureus World Sport Award. तो कौन सा शहर जो है twenty second Laureus World Sport Award को यहाँ पर जो है होस्ट करेगा। चलिए सही आंसर ऑप्शन डी यहाँ पर सेविले सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has become the third largest Indian IT service company by the market capitalization. तो कौन सी यहाँ पर कंपनी जो अभी तीसरी सबसे बड़ी भारत की आईटी सर्विस कंपनी यहाँ पर बन गई है मार्केट कैपिटलाइजेशन के अनुसार। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी यहाँ पर विप्रो लिमिटेड सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, lost golden city of Luxor discovered by archaeologist in which country. तो यहाँ पर lost golden city of Luxor जिसको खोजा गया अभी आर्कियोलॉजिस्ट के द्वारा किस देश में है? चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी यहाँ पर इजिप्ट सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, Shravan Rathod passed away in April 21 due to COVID-19. He was related to which of the following field? तो यहाँ पर श्रवण राठौड़ का निधन हो गया कोरोना वायरस से, ये किस क्षेत्र से थे आपको बताना है। चलिए सही आंसर जो है इस क्वेश्चन का हमारा बेसिकली जो इसका सही आंसर ऑप्शन बी है, म्यूजिक सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन है अगला, which bank will raise up to 50,000 crore during the next 12 month through issuing bond. तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन जो है यहाँ पर 50,000 करोड़ रुपए अभी हासिल करने का यहाँ पर सोच रहा है, कौन सा बैंक अगले 12 महीनों में बॉन्ड को जारी करके इशू करके। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन हमारा जो है यहाँ पर यहाँ पर ए जो है H D F C bank, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which country has top the inclusive internet index 2021। तो कौन सा देश जो है इसमें टॉप किया इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स यहाँ पर 2021 में? चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन ए यहाँ पर स्वीडन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, World Art Day is marked annually on which day. तो वर्ल्ड आर्ट डे जो है वो किस दिन मनाया जाता है आपको बताना है। चलिए सही आंसर ऑप्शन ए है यहाँ पर 15 अप्रैल सही आंसर हो जाएगा। अगर आप Indian army, navy, airforce, banking, SSC, railway, UPSC, PSC या फिर किसी भी डिफेंस जॉब की तैयारी करना चाहते हैं, आप अपनी तैयारी Unacademy के साथ जुड़कर कर सकते हैं घर बैठे इंडिया के टॉप एजुकेटर के साथ में। जब भी आप Unacademy में कोई भी Subscription लें, कोई भी कोर्स के लिए अगर आप इनरोल करते हैं, DRS10 कोड है यहाँ पर, इस कोड का अगर आप यूज करेंगे DRS10 का, तो आपको 10% यानी कि 10% का जो डिस्काउंट है वो यहाँ पर मिल जाएगा इस कोड को यूज़ करने पर। तो फिलहाल आज के सेशन में इतना ही। जितने बच्चे जुड़े सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने अभी तक लाइक का बटन नहीं दबाया तो लाइक कर दें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। तो फिलहाल आज के सेशन में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।